हेलो एवरीबॉडी, आज हम खेल रहे हैं दोबारा से palworld. तो लास्ट एपिसोड में हमने थोड़ा सा प्रोग्रेस किया था। यहाँ पर मैंने अपना घर बनाने के लिए बस फाउंडेशन, थोड़ी सी छत और थोड़ी सी दीवारें बना दिया हूँ, एक बेड बना दिया सोने के लिए। ये कैंप फायर है जिसके ऊपर खाना वगैरह वो बनाता रहेगा और साथ ही साथ अपने को रात के टाइम इसकी गर्मी भी मिलती रहेगी, तो ठंड से भी अपने को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर मैंने एक पाल के लिए जगह भी बना लिया, मतलब उसका एक छोटा सा बेड बना लिया हूँ। ज़्यादा कुछ खतरनाक सी चीज़ें हैं नहीं अपने पास में आज अपने को, बट थोड़ी सी एडवांस लेवल की चीज़ें करनी है और कोशिश करना है ज़्यादा से ज़्यादा हम पाल पकड़ सके, क्योंकि जितने ज़्यादा पाल पकड़ेंगे उतना फ़ायदा होगा, क्योंकि फिर उससे हमारा एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा और जितने ज़्यादा अलग अलग टाइप के हमारे पास में पाल्स हो गए तो वो भी रिसोर्सेज जमा करते रहते, फार्मिंग में हेल्प करते, मतलब अलग अलग पाल्स अलग अलग चीज़ों में अपनी हेल्प करते हैं। सबसे पहले तो मेरे को अपनी ये चीकी पी का खाने का जुगाड़ करना पड़ेगा, उसके लिए मेरे को चाहिए होगा फीडिंग थ्रू। ये तो मैंने ऑलरेडी अनलॉक कर लिया, उसको बनाने के लिए 20 लकड़ियाँ लगने वाली है। Let's go, जाकर फटाफट से पहले लकड़ियाँ ले लेते हैं। और हाँ, मेरे को पता है अभी जितनी जगह पर हमारा बेस है ये जगह अपने को तो भी कम पड़ने वाली है, तो जब जगह कम पड़ेगी ना तो जो दूसरा वाला बेस होगा इधर नीचे साइड में बना लेंगे, मतलब नीचे भी घर रखेंगे ऊपर साइड में भी घर रखेंगे, दोनों जगह घर रखेंगे तो पूरा एरिया ही अपना हो जाता है। मेरे दिमाग में जब आइडिया नहीं आया कि मैं अपने बेस को ना उधर नीचे जो प्लेन वाली जगह है ना उधर साइड में बना लूँ, बट फास्ट ट्रैवल नहीं यार, नीचे साइड में भी तो फास्ट। खैर चलो अभी जहाँ पर बेस बना लिया यहीं पर रहने देते। इतनी वुड मेरे ख्याल से सफिशिएंट रहेगी है ना, थर्टी प्लस मेरे पास में वुड्स है। और एक सेकंड, मेरे पास में तीर कितनी है? पाल स्पीयर भी मेरे पास में दो पड़े हैं, वुड फोर्टी हो चुका है, चलो ठीक है। एरोज मेरे पास में सेवन है, मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा एरोज चाहिए, ठीक है, जितनी ज़्यादा एरोज रहेगी उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। अभी मैं हूँ लेवल सिक्स पर। जानवर का फीडिंग थ्रू एक काम करते हैं, इसके फीडिंग थ्रू को बना लेते हैं, इधर ही साइड में बना ले या फिर अलग साइड में बना ले। एक काम करते हैं, इसका फीडिंग थ्रू ना अपन बनाते हैं इधर साइड में, इतना सफिशिएंट रहेगा, ज़्यादा घुसा कर भी नहीं, इधर बराबर है, ताकि जो भी पाल्स रहेगी अपने वो यहाँ पर खाना पीना अपना खा सके। और इसको मैं आप बाद में ना यहाँ से मूव कर दूंगा, यहाँ से मूव करके किसी और जगह पर रख देंगे। अब ये टेम्परेरी मैंने यहाँ पर सेट कर दिया, ठीक है, हो गया इसका काम कंप्लीट। इसके अंदर मेरे को रख देनी पड़ेगी कुछ बेरीज एलो, क्योंकि मेरे पास में ना थोड़ा बहुत मीट है पड़ा हुआ, तो एक काम करता हूँ वो मीट मैं डाल देता हूँ अपने कैंप फायर में, यहाँ पर खाना बनता रहेगा, मतलब बना लेते हैं। मेरे पास में एक स्टैट पॉइंट भी है क्या? एक सेकेंड, एक स्टैट पॉइंट है, तो मैं एक काम करता हूँ, इससे मेरा मैं वेट इंक्रीज कर रहा हूँ, या फिर वर्क स्पीड, वर्क स्पीड अब की बार कर लेते हैं, क्योंकि देखो सारे में हमने एक एक पॉइंट दे दिया है, तो वर्क स्पीड वो कर लेते हैं, बढ़ा लेते हैं कि नहीं। इसके अंदर बनाएंगे अंडा बनेगा क्या? कितने मैक्स अंडे बनेंगे? एक अंडा बन रहा है, चलो ठीक है एक अंडा बना लेते हैं। अब देख रहे हो कितनी ज़्यादा स्पीड से काम कर रहा है। अंडा रेडी, उसके बाद में बेरीज कितनी होगी? नौ। नहीं बट ये बेरीज नहीं चाहिए ना मेरे को, मेरे को बनाना है कबाब। दी कबाब एक खाएंगे पेट फुल एकदम गोली हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा है अपने को, ठीक है। एक एक टास्क के ऊपर नज़र रखनी है और उसे कंप्लीट करना है फटाफट से। चलो ये भी होगा खाने का जुगाड़। कुछ एरोज बना लेता हूँ मैं एक्स्ट्रा में, मेरे पास में थोड़े बहुत वुड पड़े हुए हैं। पत्थर की कमी मैक्स कितनी बनेगी? छः बनेगी। छः मतलब अट्ठारह हो जाएगी। हाँ इतनी सफिशिएंट है। Let's go, पूरी की पूरी पंद्रह तीर आ चुकी है। अभी अपने को चाहिए फॉक्स का हार्नेस बनाना है, बट हार्नेस के लिए मेरे को और कुछ चीज़ें बनानी पड़ेगी। मेरे पास में तो सिर्फ प्रिमिटिव वर्क बेंच है, पाल बॉक्स है, वुडन चेस्ट है सामान वगैरह रखने के लिए, और नहीं है मेरे पास में। रुक जाओ एक सेकंड, टेक्नोलॉजी में चेक करते हैं कुछ अनलॉक करना रह गया क्या। हाँ ये है ना फॉक्स का हार्नेस, इसको कर लिया अनलॉक। इसके लिए मेरे को फ्लेम ऑर्गन चाहिए पाँच, मेरे पास में एक पड़ा हुआ है। पेल्डियम फ्रेगमेंट मिल जाएगा। लेदर मेरे पास में तीन में से सिर्फ एक है, चलो ठीक है। टोटल मेरे पास में टेक्नोलॉजी पॉइंट दस है। तो एक काम करते हैं, पाल गियर बॉक्स, ये गियर बेंच, वर्क बेंच जो है, गियर वर्क बेंच, ये अनलॉक कर लिया। बेरी प्लांटेशन, एक रेंच, उसके बाद में और क्या लगेगा मेरे को, और क्या है ऐसा काम का। स्टोन स्पीयर भी अनलॉक कर लेता हूँ, मेरे पास में एक भी स्पीयर नहीं है क्योंकि। बाकी ये जो स्टैचू है, make offering to enhance the stats of the player, हाँ एक ये भी बना लेते हैं, ठीक है। आज अपने को ये सारी चीज़ें बनानी है, बट एक काम करते हैं, पहले शुरुआत करते हैं लेदर से करूँ या फिर पाल वाली वर्क बेंच बना लूँ। चलो पहले जाकर ना थोड़ा सा सामान लेके आते हैं। ए बकरी तू इधर को आ, मार खा जल्दी जल्दी, फटाफट से मार खा। अरे तू मर जाएगी, खत्म। कैटिवा इधर को आओ। अरे हटो बे, मारो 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 सालों को, हड्डियां तोड़ दो इसकी। कटिवा चल बे, अबे मेरे को मारेगा तू, है पहचानता है मेरे को, है इस जंगल का नया किंग कौन? पापा टाइगर, समझ में आया ना। चला हट यहाँ से। कितना हो गया? इक्कीस कपड़ा हो गया। ओहो हो ओहो हो, बहुत सारा सामान आ गया। अब फाइबर वाले जो ऑर्गन है, अरे एक सेकंड, मैं कमजोर फील कर रहा हूँ, मेरे को एक करना थोड़ा सा, आ हा हा हा, अब मजा आएगा ना, अब थोड़ा सा अच्छे से पेट भरेगा। मेरे चीकी पी भूखा है ऐसे क्यों बता रहा है? मैंने यहाँ पर बेरीज रखा, एक सेकंड, ये बेरीज है ना, तू खाना, तू क्या टेंशन। ये देखो कितना भूखा था भाई, अब भाग के आ रहा है खाने के लिए। कंफर्म चेक कर लेते हैं एक बार। हाँ देखो खा रहा है। अब अपने इसका टेंशन हो गया ख़त्म। आ ही गए यहाँ पर, थोड़े से पत्थर भी बटोर लेते हैं, ठीक है। मेरे पास में वेट तो है अभी, इतना ज़्यादा सीन नहीं है, और मैं वेट उठा सकता हूँ बस। बाकी का ना वो फॉक्स को ढूंढते हैं। मेरे पास में आग कितनी है? एक ही है, मेरे को चार और चाहिए फ्लेम ऑर्गन। थोड़ा सा नीचे से घूम के आते ना। पैराशूट तो, अरे नहीं पैराशूट बनाया नहीं मैंने, सिर्फ अनलॉक कर लिया था। दो दो फॉक्स दिख गए इधर, दोनों से करते लड़ाई, दोनों को करेंगे ढेर फटाफट से। मेरे प्यारे फॉक्स पलट जाओ इधर को।
अरे कहा को बेटे, हेडशॉट लो बेटे, खत्म। तुम भी हेडशॉट लो बेटे। गुस्सा नहीं बताने का मेरे को, गुस्सा नहीं बताने का, समझ में आया? हटिया चल बे निकल यहाँ से। लेदर भी मिल गया मेरे को और ऑर्गन भी मिल गया ना, कितना 3 ऑर्गन हो गया और 3 लेदर हो गया। बट यहाँ पर नहीं रुकना, अभी अपने को और चाहिए। और कहाँ चले गए fox? Fox where are you? मुझे तुम्हारी जान चाहिए। ओहो 2 और दिख गए। इसके अंदर एरोज बहुत ज़्यादा लग जा रहे हैं, बट चलो ठीक है चल जाएगा, बना लेंगे ना। एरोज बनाने के लिए कौन सा खतरनाक वाले रिसोर्सेस चाहिए। ए बेटे ए ले, ए बेटे कहाँ को भाग रहा, ए कहाँ को भाग रहा बेटे, ए ले तू भी ढेर। गुस्सा बताने का ना ही, गुस्सा बताने का ना ही। दे दे तेरे पास से भी लेदर हो गया, अपना काम हो गया। और नहीं चाहिए मेरे को, एक बार गिनती कर लेते। 6 हो गए अपने पास में ऑर्गन, 5 लेदर हो गया, हो गया अपना काम। इसको जो जो सामान चाहिए था वो तो मैंने बना लिया। शायद से मेरे को पाल गियर वर्क बेंच बनानी पड़ेगी पहले, उसके ऊपर शायद से फिर मैं जो फॉक्स का हार्नेस है ना वो बना सकता हूँ। बट मेरे को चाहिए एक स्टोरेज बॉक्स। एक स्टोरेज बॉक्स घर में बनाऊँ या फिर ये बेंच के बाजू में बना दूँ, क्योंकि ज़्यादातर रिसोर्सेज मेरे को यहीं से लगेंगे ना। एक काम करते रुको, एक जो स्टोरेज बॉक्स है ना इसको मैं लगा देता हूँ इधर से, ठीक है मेरे को, क्योंकि जो भी सामान लगेगा तो मैं इसी के अंदर रख दूंगा रॉ वाला सामान, और यहीं से जो भी चीज़ का नीड होगा वो अपन वर्क बेंच में यूज़ कर लेंगे, सिंपल है कि नहीं। अभी तो एक ही बना रहा हूँ मैं, बाकी और ट्रांसफ़र यहाँ पर और क्या क्या है, फाइबर भी, अभी लेदर, पत्थर, जो जो चीज़ें ना पूरी की पूरी इधर ट्रांसफ़र कर देता हूँ जब मेरे को लगेगी कोई भी चीज़। ओ फुल हो गया ये तो पूरा। मेरे पास में सिर्फ 7 एरोज बची है भाई। चलो एक काम करते हैं फिर रुको, अपने को पाल गियर वर्क बेंच बनाने के लिए 2 कपड़ा चाहिए बस, और थोड़े से ये पाल्डियम फ्रेगमेंट चाहिए। वैसे मैंने अभी जितनी भी एरोज बनाया था ना सारी की सारी एरोज ख़त्म हो गई है। मेरे पास में सिर्फ इन्वेंट्री में ना 7 एरोज बची है। मेरे को ऐसा लग रहा है पाल्डियम फ्रेगमेंट 18, एक काम, ओ शिप है ना इधर, टेंशन ही नहीं है। एक काम करते हैं शिप के ऊपर ना सीधा कुल्हाड़ी अटैक करते हैं, टेंशन ही नहीं। एरोज वगैरह वेस्ट क्यों करना इसके ऊपर, ये इजी पीजी मर जाते ना। मर जा मर जा मर जा मर जा, इधर को आ, इधर को आ, गुस्सा। ओ, ओ एक सेकंड, खुद को चक्कर आ रही है, मेरे को मार रहा है और खुद को चक्कर आ रही है। बताओ, थोड़ा सा वूल चाहिए बेटा मेरे को, है ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत नहीं है। आ जा आ जा, इधर को आ इधर को आ। <laughs> खुद आ गई ना चक्कर, चल हट जा, खत्म हो गया ना, खत्म, चल भाग जा अब यहाँ से। अरे वूल तो है ना, वूल का मेरे को कपड़ा बनाना है यार, वूल का तो इतना ज्यादा नीड भी नहीं था। Mission complete, pal box upgrade available, very nice. Base को करते हैं अब अपग्रेड। ये लो भाई कर दिया। अरे मैं भूल गया था लास्ट एपिसोड में कि इसको कैसे अपग्रेड करते हैं। अब अपने को क्या करना है, दो दो अपग्रेड आया क्या? ओ लेवल मतलब बेस लेवल थ्री हो गया अपना। अब अपने को ना स्ट्रॉ पाल बेड अगर मैं तीन बना दूंगा तो लेवल थ्री से लेवल फोर पर आ जाएगा। अरे इजी पीजी है। देखो अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, मिट्टी वाला एक छोड़ देता हूँ और उसके साथ में ना एक शिप छोड़ूँ या फिर ये क्रीमिस छोड़ देता हूँ, ठीक है। ये कुछ तो देता है, मैं भूल रहा हूँ अभी। बाकी शिप को रहने देते हैं, शिप को रेंज बनाने के काम में ले लेंगे, मतलब रेंज जब बना लेंगे उसके बाद में उसको काम में ले लेंगे। बाकी I guess दो कपड़ा बनाना है अपने को बस, और तीन पाल्स है अपने पास में और बेड सिर्फ अपने पास में दो है। I guess अब मैं बना पाऊंगा। यस ये लो भाई वर्क बेंच बिल्कुल बगल में लगा दिया। इसके ऊपर मैं उसके हार्नेस फार्नेस जो भी है वो पूरा बना दूंगा। साथ ही साथ अपने को ये राइट साइड में जो टास्क दिख रहे हैं ना ये तो कंप्लीट करना ही है, बाकी जो अपने पाल बॉक्स को अपग्रेड करने के लिए जो टास्क है अपने को वो भी कंप्लीट करने हैं। Let's go, अब चेक करते हैं इसके ऊपर। I guess बन जाना चाहिए। यस बन जाना चाहिए। ये लो बना दिया ये वाला टास्क कंप्लीट। उसके बाद में अपने को एक नॉर्मल वाला पैराशूट बनाना है, वो भी बना लेते हैं। उसके लिए भी जितना सामान है मेरे पास में उसके अंदर काम हो जाएगा। बाद में जितने स्टोरेज बॉक्स के अंदर जो जो चीज़ें हैं ना उसको सॉर्ट कर लेंगे भाई, ठीक है। ये अभी टेम्परेरी यहाँ पर मैं वर्क बेंच और ये सारी चीज़ें सेट कर रहा हूँ। एक बार बस यहाँ पर भी एक छोटा सा जगह बना लेंगे पानी के ऊपर बोले या फिर ऐसा वर्किंग स्टेशन समझ लो, वहाँ पर सिर्फ काम वाली जगह और जितने भी स्टोरेज बॉक्स है ना सारे के सारे मैं उधर ही भर दूंगा, ताकि एक काम के लिए जगह हो जाए, एक सोने के लिए जगह हो जाए, ठीक है। ये वाला टास्क अपना हो गया कंप्लीट। उसके बाद में अब बनाना है अपने को एक पैराशूट, और पैराशूट बनाने के लिए अपने को लकड़ी और कपड़ा चाहिए। दो कपड़ा चाहिए ना, ये ले दो कपड़ा बना लेता हूँ। जहाँ तक मेरा ख्याल है स्टोरेज बॉक्स में लकड़ी होनी चाहिए, तीन ही लकड़ी है। मेरे को और लकड़ी का नीड होगा। कितनी लकड़ी चाहिए? और दस और लकड़ी चाहिए। आप भी ठीक करके देता हूँ। बट क्या तुमने अभी तक लाइक का बटन दबाया नहीं? दबाया तो भाई फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कर दो, और Instagram पे फॉलो नहीं किया तो Instagram पर फॉलो भी कर लो यार। सारी चीज़ों के अपडेट्स मैं Instagram पर देता रहता हूँ, सारी चीज़ तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, चेक कर लेना एक बार। ये लो भाई बन गया पैराशूट। अब हम आसमान से भी छलांग लगाएंगे तो एक हमारे पास में बैकअप रहेगा। बट मैं एक नेटविंग टेम कर लूँगा ना तो फिर उड़ने का भी टेंशन ख़त्म। डियर भी टेम करना है जिसके ऊपर बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं। अभी बहुत सारे आने बाकी है, अभी तो हम अपने घर के आसपास ही घूम रहे हैं। एपिसोड के साथ में ना इसकी मैं लाइव स्ट्रीम भी करूँगा ताकि थोड़ा सा और बूस्ट मिले और स्पीड में हम प्रोग्रेस कर सके। ये लो भाई पैराशूट रेडी। अब देखा इजी पीजी। अब क्या करना है, increase your player level by capturing thirty pals, ठीक है। ग्यारह तो मैंने पकड़ लिया हुआ अभी तक, उन्नीस और पकड़ना है। बट उससे पहले सबसे इम्पोर्टेंट टास्क ये है कि मेरे को पाल के सोने का बंदोबस्त करना है। इसके लिए मेरे को लकड़ियों की कमी होगी। फाइबर तो है मेरे पास भरपूर, लकड़ी थोड़ी सी और बटोर लेता हूँ। सारे पाल्स अभी हमारे फ़िलहाल में गुड कंडीशन में बिल्कुल, ठीक है। ये एक लग गया, ये दूसरा और ये तीसरा, ठीक है। बस इतने काफ़ी है, इतना सफिशेंट है इसके अंदर, आराम से वो लोग रह लेंगे, टेंशन ही नहीं है। हमारा बेस लेवल एक और अपग्रेड हो जाएगा, फिर हम चार की जगह पांच पाल रख सकते हैं। और एक सेकंड, मेरे पास में एक फॉक्स है, मैं फॉक्स को और चिकीपी को नहीं, चिकीपी नहीं, एक सेकंड, मैं ये जो चिकीपी को हटा रहा हूँ और मेरे पास से जो ये पानी वाला है ना, इसको मैं इधर रख रहा हूँ। पानी वाले को रखूँ? नहीं, पानी वाले को नहीं रखते अपन, इसको रखते हैं। अरे मेरे पास में कितने सारे ये दुम्बे हो गए, सारे दुम्बे तुम घर पे पड़े रहो, ठीक है। बाकी मुर्गी तो मेरे काम में आने वाली है नहीं, कैटिवा को रख ले रहा हूँ फिलहाल मैं अपने साथ में। बाकी मिट्टी वाला फॉक्स और ये क्रीमिस, क्रीमिस के लिए रेंच बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया अपने को। वैसे भी आए अभी और शाम हो गई। आज हमारा गेम के अंदर वैसे डे थ्री है, ठीक है। I guess मैंने एक बेड ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना कर रख लिया हूँ, कोई बात नहीं, हो गया टास्क कंप्लीट। जाकर पहले बेस को भी अपग्रेड कर लेते हैं। वैसे एक ही टास्क था ना या फिर और कुछ था? अरे ना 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 भाई, लेवल फोर। अब अपने को ना बेरी प्लांटेशन लगाना है और deploy a work pal to base, ठीक है। ये एक चीज़ करनी है, बेरी प्लांटेशन लगाना है, फिर ये लेवल फोर से सीधा लेवल फाइव। बेरी प्लांटेशन के लिए मेरे पास में क्या लकड़ियाँ है? नहीं, लकड़ी भी नहीं है, पत्थर भी नहीं है, दोनों भी लेके आ जाता है। बट जाने से पहले यहाँ पर लगा देते हैं, किसको लगाए? पानी वाले को छोड़ देते हैं, ये पानी देता रहेगा, पानी के काम में आ जाएगा। और देखो ये भी लकड़ी उठा के स्टोरेज बॉक्स में रखना चालू कर दिया। चलो ठीक है, ये एक प्रॉब्लम थोड़ा सा सॉल्व हो गया अपना। कुछ तो काम करेंगे ना, वरना मुफ्त का खा रहे यहाँ वहाँ घूम रहे बस, और क्या। बेरी प्लांटेशन को लगाए कहाँ पर? बेस के बाजू में लगा दूँ, इधर साइड में, इधर बहुत सारी जगह है, इधर साइड में मैं लगा सकता हूँ आराम से बेरी प्लांटेशन, या फिर कोई और लोकेशन पर लगाए। ये भी जगह सफिशेंट है इधर, मतलब ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। या फिर बेरी प्लांटेशन को इधर साइड में करे, इधर कॉर्नर से कर दूँ क्या? अंधेरे में इतना समझ नहीं आ रहा। रुको रुको रुको, अरे यार तू इधर को आ, इधर को आ, वापस अंदर आ। अरे कैटिवा पत्थर तोड़ने के काम में आता है ना, भूल गया था भूल गया था भूल गया था भूल गया था, सॉरी सॉरी सॉरी। फिलहाल मैं मिट्टी वाले को यहाँ रखते, कटिवा को इधर रखते, ठीक है। मेरी इन्वेंट्री के अंदर मैं कुछ भी नहीं रख रहा हूँ अभी। जा कटिवा जाके पत्थर तोड़, जाके चुपचाप से बेरीज जमा कर, पत्थर तोड़, हेल्प कर मेरी। मैं सो रहा हूँ अभी, जाके सुबह उठने के बाद में ना नीट एंड क्लीन जगह देखते हैं, वहाँ पर बेरी प्लांटेशन कर देंगे अपन।
Early the next morning.
Alright, तो हो चुकी है प्यारी सी सुबह, भूख लग रही है बंदे को। ए ले एक खा पापा टाइगर और एकदम हट्टा कट्टा मुस्तंडा हो जा। यार ये ख़राब हो गई, दोबारा से थोड़े से अच्छे वाले वो चाहिए अपने को। चलो एक काम करते हैं, इधर साइड से चिपका के मैं बना रहा हूँ, ठीक है। इधर ही करते हैं, ये दोनों आएंगे मेरी मदद करने के लिए। आ जाओ भाग के, जल्दी जल्दी आओ। अब थोड़े से काम के पास पकड़े ना अपन ने, देखो अब कितनी ज़्यादा स्पीड से वो हो रहा है, दो तीन सेकंड के अंदर ही पूरा रेडी हो गया। अब तुम लोग ना यहाँ पर ज़रा सा प्लांटिंग वगैरह करो और खाने का खुद का जुगाड़ तुम खुद ही करना, ठीक है। मैं जा रहा हूँ अपना काम करने के लिए। एग इंक्यूबेटर भी बनाना है अपने को, चार तो ये हो गए, बाकी लेवल फोर भी कंप्लीट हो गया। क्या बात है, मेरे को बिल्ड स्टैच्यू ऑफ पावर करूंगा, लेवल सिक्स पर बेस चला जाएगा, तो उसके लिए मेरे को पत्थर और पाल्डियम फ्रेगमेंट चाहिए। दो मिनट का काम है ये बस। ये हरे वाले पत्थर को कितने दिन से घूर रहा हूँ मैं, कितने दिन से नहीं, लास्ट एपिसोड से घूर रहा हूँ।
इधर ना वो कर लेते हैं, इसको बटोरी लेते हैं, कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा अपने को एक्सपीरियंस। पाल्डियम फ्रेगमेंट तो बटोर लिया, थोड़े से पत्थर बटोर लेते हैं और साथ ही साथ ज़्यादा लकड़ी भी लेकर चलते हैं, क्योंकि मैं दो स्टोरेज बॉक्स और बना रहा हूँ, क्योंकि कटीवा और ये जो दूसरा अपना पानी वाला पाल है ना, जो पोकेमोन है अपना, वो रिसोर्सेज दोनों मिलके जमा करेंगे तो उनको रखने के लिए एक स्टोरेज बॉक्स की भी तो नीड होगा। वहाँ से हमारा जो एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा और मल्टीप्लाई होगा। और अभी हम लेवल सिक्स से लेवल सेवन पर बस जाने ही वाले हैं, ठीक है। इतना I guess पत्थर और पाल्डियम सफिशिएंट होगा, देख लेते हैं एक बार। चौदह है, मेरे को थोड़ा सा और लगेगा ना, लकड़ी और बटोर लेता हूँ, रुक जाओ। बट मेरा ये एक्स ख़राब होने वाला है, देखो हो गया ख़राब, बस बोल ही रहा था मैं और हो भी गया। यस, लेवल सेवन, स्टैट पॉइंट मिला, स्टैट पॉइंट मिला। तो इसके अंदर अपन बढ़ाएंगे, वेट ही बढ़ा दूं क्या या फिर स्टेमिना बढ़ा, स्टेमिना बढ़ाते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग बता रहे थे कि तुम अपनी हेल्थ और मतलब हेल्थ बढ़ाओ, ठीक है, स्टेमिना बढ़ाओ, जो तुम्हारा अटैक है उसको मत बढ़ाओ, क्योंकि वो इतना ज़्यादा काम में नहीं आता, क्योंकि आगे चल के हमारे पास में थोड़े से अच्छे वाले पाल्स आ जाएंगे, पोकेमॉन्स आ जाएंगे, तो वही लोग अटैक करेंगे, हम तो क्या दूर दूर से रह के खड़े रह के फाइट देखेंगे या फिर थोड़ी बहुत हेल्प कर देंगे, है कि नहीं। देखो कैसे पत्थर जमा कर रहा है। चलो भाई स्टैचू का भी जुगाड़ हो गया, स्टैचू को लगाएंगे ठीक इधर साइड में, ऐसा करके लगाते हैं, है ना। इतना सफिशिएंट होगा। यस, आ जाओ बच्चे लोग, फटाफट से आओ। पहले कितना लग रहा था, फोर्टी सेकंड लग रहा था, देखो थर्टी सेकंड लग रहा था। अब मैं अगर हेल्प करूंगा तो आधा, सीधा आधा, चालीस सेकंड का सीधा पंद्रह, आधे से भी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। ये भी स्टैचू का काम कंप्लीट। इसके अंदर क्या इन्हेंस कर सकता हूँ मैं? अच्छा ये थोड़े से और पकड़ के लेके आऊँगा तो शायद इन्हेंस हो जाएगा। कुछ तो हुआ, कैप्चर पावर हमारा इन्हेंस हो गया। चलो ठीक है, बेस बेस अब जा रहा है लेवल सिक्स पर। अब अपने को बिल्ड क्रशर, मतलब ये क्रशर बनाना है, स्टोन पिट बनाना है, लॉगिंग साइड बनाना है, वो तो हम बना लेंगे। बट यहाँ अरे दो दो और है भाई, दो दो और है। ये लो मिट्टी वाला आ गया और एक ये भेड़ आ गया, ठीक है। अब थोड़ा सा रेंच का काम बंदोबस्त करते हैं, रेंच बनाते पहले। रेंच के लिए पचास लकड़ी चाहिए। Pals without beds get stressed. अरे बना रहा हूँ तुम्हारा बेड, तुम लोग क्यों टेंशन ले रहे हो, तुम्हारा भाई है यहाँ पर। तुम्हारे लिए मैं बेड भी बनाऊंगा, हॉट स्प्रिंग भी बनाऊंगा, तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे लिए सारी सुविधाओं का बंदोबस्त करूंगा। इधर साइड से ये रेंज सही रहेगा ना, है ना। इधर साइड से प्लांटेशन भी बाजू, ए तू हटना बाजू में, खामा खा जगह खा रहा है, हट जा हट जा, मेरे को ये बनाना है। पेंगुइन हट जाओ यहाँ से। कितना साल भर का पानी एक साथ दे रहा है क्या? कर ले कर ले, तू कर ले, तेरा तेरा कर ले, मैं रुकता हूँ, इंतजार करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। दे दिया ना पानी, अब हट जा वहां से, हट जा, अब मेरे को इधर बनाने दे, बाहर निकल ले। Yes thank you so much.
यस चलो कितने सेकंड लग रहे हैं इसको बनने के लिए? ढाई मिनट। मैं काम करूंगा सीधा एक मिनट में। कहाँ है कटिवा और ये लैम्ब बॉल, जल्दी जाओ फटाफट से काम करो। अब दूसरे और नए पाल्स पकड़ने से पहले ना जो जो हमारे पाल्स की रिक्वायरमेंट है वो पहले फुलफिल करेंगे। इनको बेड चाहिए, हॉट स्प्रिंग चाहिए, जो जो चीज़ें चाहिए ना इनको पहले हम प्रोवाइड करेंगे, उसके बाद में फिर नए पाल्स का जुगाड़ करने के लिए जाएंगे, ठीक है। टेक्नोलॉजी पॉइंट में क्या क्या रह गया एक बार चेक करते हैं। इनके खाने का तो बंदोबस्त हो गया। रिपेयर बेंच चाहिए पहले मेरे को, एक रिपेयर बेंच चाहिए ताकि मैं मेरे सड़े हुए टूटे हुए गले हुए जो वेपन्स हैं उनको मैं बना सकूं। बाकी ये फायर बो ये इसको करते हैं अनलॉक। वो ट्रेवन ये क्या चीज़ है? अच्छा यहाँ पर हम अपने पाल्स के साथ में अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर सकते हैं, बट ठीक है ज़िंदगी करेंगे एंजॉय, बट हमसे और क्या चीज़ छूट रही है? जितने इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने सारी की सारी चीज़ें बना लिया हूँ। बस अभी अपने को ये दो चीज़ें बनानी है, बट पहले ना मैं ये रिपेयर बेंच बनाता हूँ, टूटे फूटे वेपन्स को रिपेयर करेंगे। खामा खा क्यों नए हर बार मैं वेपन बनाते बैठूँ, है कि नहीं। रिपेयर बेंच को लगाते अपन इस जगह पर, ठीक है, बिल्कुल चिपका चिपका कर, वेरी नाइस। ये तुम लोग नहीं भी आओगे तो हो जाएगा, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बनने। बकरी तेरे आने से पहले तो इधर का पूरा रेडी हो जाएगा। दो सेकंड के लिए क्यों आ रहा है तू, जाकर अपना काम कर ले। चलो भाई रेडी, ये लो, इसको और दो लकड़ी चाहिए, मैं मेरे वेपनों को ना एकदम मजबूत बनाऊंगा। अब हो जाएगा ना रिपेयर इजी पीजी। चलो हो गया, ये भी रिपेयर हो गया। बो को भी कर लो रिपेयर, कपड़े को भी, नहीं कपड़े के लिए और कपड़ा लगेगा है ना मेरे पास में है, तुम बताओ खाली कितना कपड़ा चाहिए। मैक्स बना दूं क्या? नहीं मैक्स नहीं करते, छः बना देते कपड़ा। Thank you so much penguin help करने के लिए, कितनी ज़्यादा स्पीड से बना लिया अपन ने। चलो ये भी कर लिया रिपेयर। और कुछ है? सारी चीज़ें बिल्कुल बढ़िया। एरोज़ बनाना है अपने को बस। कितने एरोज़ बनेंगे? मैक्स तीन ही बन रहे हैं, चलो बना लेते। ये जल्दी से आप पेंगुइन फटाफट से, पेंगुइन की हेल्प से देखो कितनी ज़्यादा स्पीड में काम कर रहे हैं हम, टकाटक फटाफट काम हो जा रहा है। अब और वुड्स लेके आना है, थोड़े से बेड्स और बनाने हैं, ठीक है। बाकी तो इनके फन के लिए और इंजॉयमेंट के लिए जो जो चीज़ें चाहिए थी मैंने सारी चीज़ें बना दी हूँ। एग इंक्यूबेटर भी बनाना है अभी अपने को, बनाते बनाते रुक जाओ। अब फटाफट से ना एकदम वैसे बिल्कुल स्पीड से लकड़ियाँ टूट जा रही है भाई। हमारा बंदा भी थक चुका है, ए ले खा ले खाना खा ले, अब तेरे अंदर रहेगी ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी। अब तो भाई मैक्स इक्कीस एरो बन रहे, एरो का टेंशन ही खत्म हो गया। 63 के अराउंड अपने पास में एरोज हो जाएगी और फिर ऑलरेडी अपने पास में 20-25 एरोज पड़े हुए हैं। ये जल्दी से आप पेंगुइन भाग कर, जल्दी से आप, मेरे को और बहुत सारे काम है। अच्छा शॉर्ट ब्रेक पर है तू, चल ठीक है। बाकी एक सेकंड रुक जाओ, ये 12 एरोज मैं बटोर रहा हूँ अभी, ठीक है। पहले मैं बना लेता हूँ इनका पाल का ना बेड बना लेते इधर। एक ही बेड का और जुगाड़ करना है ना वैसे अपने को, या दो और बेड बनाने हैं। ये ब्रेक पर चले गए तो मेरे को काम करना पड़ रहा है। आओ हो गया इनका I guess break ख़त्म हो गया, आ जाओ फटाफट से। Thank you so much. और नहीं नहीं एक और बेड बनाना ज़रूरी है भाई, एक और बेड बनाना ज़रूरी है। एक बेड बना लेते हैं थोड़ा, इतना सफिशिएंट है। आ जाओ। इधर कितने सारे पत्थर है अंदर, वूल देखो कितना सारा। वो अपने अभी बिल्ली पकड़ लूंगा ना, बिल्ली से सिक्के भी आना चालू हो जाएंगे, फिर हम डायरेक्ट जाकर चीज़ें भी खरीद सकते हैं। चलो भाई ये इनका हो गया टेंशन ख़त्म। मैं यहाँ पर बना लेता हूँ एक और स्टोरेज बॉक्स, ठीक है। इसके बैक साइड में बना देता हूँ, इसके ऊपर रख सकता हूँ? नहीं, अरे नहीं है भाई ज़रूरत, मैं कर लूँगा, तुम जाओ। अब देखो सुनो, जो भी सामान लाओगे नए वाले के अंदर रख देना, ठीक है। पूरा सामान बटोरो वहाँ से। देखो ये मेरी हेल्प कर रहा है और एरोज बनाने के लिए, बना दो बना दो। Thank you so much मेरे कठीवा। अब कितनी ज़्यादा स्पीड से एरो बना रहे हैं भाई हम। मैं ना थोड़ा सा खाना और बना लेता हूँ। बेरीज मैक्स कितनी बनेगी? मैं एक काम करता हूँ पंद्रह बेरीज बना लेता हूँ, ठीक है। फॉक्स वेयर are you, दौड़ के आना जरा यहाँ पर। ये मेरा फॉक्स कहाँ चला गया? मेरे पास में फॉक्स है भी या नहीं? ये आया हमारा फॉक्स आया। अब देखना अब कितनी ज़्यादा स्पीड से बेरीज बनेगी। अभी एक एक टाइम लग रहा था ना, अब देखो फटाफट से भाई हमारे फॉक्स की हेल्प की वजह से हमारा ये रेडी हो रहा है। याद रखना है अपने को कि कौन सा वाला पाल क्या काम करता है। जैसे फॉक्स इस ये काम में आ गया, पेंगुइन पानी के काम में आ जाता है, हो जाता अपना। ये कितना बनेगा? मैक्स एक ही बनेगा। Fox come here, I need help, thank you. हो गया, चलो आप चलते भाई अपन। अब यहाँ का तो बिजनेस अपना ऑलमोस्ट सेटअप हो गया। स्टिल एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। अच्छा ये एक हैंगिंग ट्रैप है, ये अगर मैं बना दूंगा ना तो जो छोटे मोटे पाल्स है अपने घर के पास के, ये उससे कैप्चर करता रहेगा। देखो catches pals that pass through, only effective on small pals and human. अरे ये मैं बना लेता हूँ ना, ये ऑटोमेटिक जो छोटे मोटे पाल्स है अपने घर के पास में घूमते रह गए, ये उनके पकड़ता रहेगा। बाकी ये जो अलार्म बेल है, अच्छा ये जो अलार्म बेल है ये अपने पाल्स को अलर्ट करने के काम में आएगा। चलो ठीक है। I guess शाम हो गई है यार, रुक जाओ थोड़ा सा और वुड में बटोर रहा हूँ। मेरे पास सारी दुनिया का सामान है, बट जो इम्पोर्टेंट चीज़ चाहिए ना अपने को, मेरे पास में वो नहीं है। जैसे कि अपने को बनाना है पाल स्पीयर, ठीक है। इतने एरोज यार सफिशिएंट है, चलो ठीक है। मेरे को चाहिए पाल स्पीयर। कितने बन रहे हैं पाल स्पीयर? एक भी नहीं बन रही, एक ही बन रही है सॉरी। बस मेरे पास में सिर्फ इन्वेंट्री के अंदर दो रखे। इसको क्या रिसोर्स है? स्टोन की कमी हो रही है। कितने बनेंगे मैक्स? तीन ही बन रहे हैं यार। अब कौन सी चीज़ की कमी हो रही है मेरे पास में? I guess पाल स्पीयर की कमी होगी। नहीं, स्टील पत्थर की ही कमी है। पाल्डियम फ्रेगमेंट तो है मेरे पास में, पत्थर लेके आना पड़ेगा। आसपास के जितने पत्थर थे वो तो मैंने तोड़ दिया, थोड़ा सा उधर आगे आगे से कैसे लेके आते रुको। I guess इतने सफिशिएंट हो गए। देखो मेरे पास में भी ट्वेंटी नाइन पत्थर हो गए, इतना बराबर है। पानी में से चलते हैं अब। अब बन रहे मैक्स चार, चलो ठीक है जो भी बन रहे हैं। मैंने थोड़े से ना पाल स्पेयर भी एक्स्ट्रा लेकर आया था। जितने भी बन रहे हैं, जो जो पाल मिलेंगे सबको पकड़ लेंगे, धर दबोच लेंगे, ठीक है। टोटल अपने पास में दस हो गए, दस सफिशिएंट है। बाकी जितना कपड़ा, लकड़ी और जो जो सामान है ये मैं ओर्स वगैरह ना सब इधर ही रख के जा रहा हूँ। पाल्डियम फ्रेगमेंट भी इधर ही रख के जा रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा इन्वेंट्री के अंदर मेरे को सामान चाहिए ना, थोड़ा बहुत खाना चाहिए, बस खाने को रख दो इधर साइड में, बाकी जो काम की चीज़ है वो इधर साइड में, ठीक है। रिपेयर करने का मेरे को किसी भी चीज़ का नीड नहीं है। आ, नहीं नहीं है, है। इसको रिपेयर करना है बस, बाकी तो सब बिल्कुल मस्त है। बट अब जब जाने की बारी आई तो अंधेरा हो गया यार। बस एक बार ना इधर नजर घुमाना, इधर वूल देख रहे हो कितना ज्यादा पड़ा हुआ है। <laughs> फुल एकदम भर भर के वूल आ गया अपने पास में। इधर देख रहे हो कितने सारे पत्थर पड़े हुए, कटिवा तोड़ तोड़ के छोड़ रहा है। बाकी जो हैंगिंग ट्रैप है इसको मैं लगाऊँ कहाँ पर यार? इसको मैं जोन के बाहर तो बना सकता हूँ क्या? ये ब्रिज से ना बहुत सारे वो क्रॉस कर रहा है, इसको ऐसे करके अगर लगा दूंगा तो हैंगिंग ट्रैप, इससे कुछ होगा? वैसे I guess मैंने गलत लगाया हूँ इसे। खैर चलो जैसे भी लगाए हो, एक हैंगिंग ट्रैप तो मैंने लगा दिया हूँ इधर साइड में। ये रिपेयर किट से रिपेयर हो जाएगा, बाकी रहने देते, सुबह देखते हैं ये कोई पाल पकड़ता है या नहीं। इसके अलावा भी और मैं हैंगिंग ट्रैप ना बना सकता हूँ। अगर मैं ये एक हैंगिंग ट्रैप इधर से ऐसे बना दिया, ठीक है, जिधर से ये लोग आ रहे हैं, ऐसे अगर बना दिया तो ये कुछ काम में आएगा। अभी देख लेते प्रैक्टिकल, ये जा रहा है यहाँ से, कुछ काम में आएगा नहीं आएगा? तू हैंगिंग ट्रैप है, कुछ भी काम में नहीं आएगा। रहने दो, सुबह उठने के बाद देखते हैं, अभी फिलहाल के लिए गुड नाइट कर लेते हैं। तू यहाँ क्यों सो रहा है जब तेरे को मैंने डेडिकेटेड बेड बनाया हुआ है? यहाँ पर पागल तो नहीं है भाई ये लोग हैं? जब बेड नहीं था तो बेड बेड के लिए रो रहे थे, अब बेड बना दिया तो ज़मीन के ऊपर सो रहे। शायद मिट्टी से जुड़ा होगा वो, इसीलिए होगा कुछ होगा ना। चलो दिखने में तो ऐसे लग रहे हैं हैंगिंग ट्रैप, बट बना दिया, रहने दो उसको, देखेंगे बाद में। अब स्टोन पिट बनाना है अपने को और ये लॉगिंग साइट बनाना है, ठीक है। लॉगिंग साइट के लिए 50 वुड, स्टोन प्लेट के लिए, स्टोन पिट के लिए 50 पत्थर और वुड। ओके, मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर बेरी प्लांटेशन के लिए ना एक और मतलब वो लगा दूँ, एक और बेरी प्लांटेशन कर दूँ ताकि खाना थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए, क्योंकि इतना सफिशेंट नहीं होने वाला ये। और रही बात लॉगिंग साइट की, उसके रिसोर्सेज तो मैंने जमा कर लिया हूँ। एक सेकेंड, स्टोन पिट के रिसोर्सेज जमा हो गए। स्टोन पिट को कहाँ पर लगाए? थोड़ा इधर साइड से ना ऐसे करके लगा देता हूँ, है ना, इधर से भी जगह हो जाएगी और जो लॉगिंग साइट रहेगी वो उसको इधर बाजू में लगा देते। आ जाओ आ जाओ सारे बच्चे लोग आ जाओ, हेल्प करो चलो फटाफट से। अब यहाँ से अपने को ना अनलिमिटेड पत्थर मिलता रहेगा। बाकी रही लॉगिंग साइट की बात, इसके लिए दोबारा से रिसोर्सेज चाहिए, कोई बात नहीं, अब भी ठीक करके देता हूँ। कितने सारे कटुआ घूम रहे हैं भाई। वैसे पापा टाइगर ने आज सुबह से खाना नहीं खाया ना, हाँ इसीलिए तो हाथ पैर में थोड़ी सी कमजोरी थी। खा लिया खा लिया, पापा टाइगर ने खाना खा लिया होगा मजबूत। चलो भाई फाइनली बड़ी मेहनत से सारा का सारा सामान बटोर कर लेकर आ चुके हैं लॉगिंग साइड के लिए। अब बनाते हैं इधर साइड में कुछ, I guess ऐसे रोटेट करके बनाऊंगा वो ज़्यादा बेटर रहेगा, है ना। ये थोड़ा सा ज़मीन के अंदर धस रही है, इसके अंदर मज़ा नहीं आएगा। थोड़ा सा प्लेन जगह चाहिए मेरे को इसके लिए। परफेक्ट के चक्कर में ना जाते हुए अगर मैं ऐसे भी बना दूंगा ना तो भी काम हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा परफेक्ट परफेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। 5 4 3 2 वन। ला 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 टा रा रा रा। हो गया भाई, हो गया हो गया हो गया। अरे हाथी साहब आप यहाँ पर कब आए? आए हो तो खामोशी से निकल लो, वरना मैं कुछ करूँगा ही नहीं <laughs> क्योंकि मेरे को पता है तुम बहुत कूटोगे मेरे को पकड़ के। बाकी लेवल एट पर जाने के बाद में ये क्रशर अपने को अनलॉक करना है, बट लेवल एट के लायक नहीं है अभी अपन। अब चलते जाकर थोड़े से एक्स्ट्रा पाल्स पकड़ कर लेकर आते हैं, ठीक है। और रख दो, फाइबर रख दो, पाल्डियम फ्रेगमेंट भी रख दो, पत्थरे भी रख दो, और कुछ मेरे काम में नहीं आने वाला। खाली इन्वेंट्री लेकर जाएंगे, सबको तोड़ तोड़ा के आएंगे। दस है मेरे पास में पाल स्पीयर। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मैं थोड़े से पाल स्पीयर अगर और बना सकता हूँ तो मैं बना लेता हूँ ना। है तो सही मेरे पास में, देखो रिसोर्सेस, लकड़ी नहीं है बस। लकड़ी क्या है, हाथ का मैल है, अब भी निकालता हूँ यहाँ से, क्योंकि ना गेम में मेन एक्सपीरियंस जो है वो पाल पकड़ने से ही आता है सबसे ज़्यादा ना, उसी से अपना वो बढ़ता है। तीन भी मिल गए, सफिशेंट है, मेरी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि कभी-कभी पाल स्पीयर गलती से हम फेंक देते हैं, इसलिए वेस्ट ना हो करके, और थोड़े बहुत पाल्स मेरे को रास्ते में भी मिल जाएंगे, मतलब पाल स्पीयर, ठीक है। ओके let's go, जाकर थोड़े से नए टाइप के पकड़ के लेके आते हैं भाई। मैप कितना एक्सप्लोर किया हमने, सिर्फ इतना ही एक्सप्लोर किया। अच्छा ये चिलेट का बता रहा है क्या, कैप्चर और subdued alpha Chillet to acquire ancient technology point. ठीक है, ट्राई करते हैं एक बार, कुछ हो सकता है तो कर लेंगे, वरना जाने देंगे। ये डियर को छेड़ू क्या? डियर भी बहुत काम का है भाई। ये डियर ना बहुत मस्त, मतलब टेम हो गया ना तो ये ट्रैवल करने के काम में आता है, लकड़ी ये तोड़ता है। इसकी लेवल दस है, और चेक करूँ क्या, इसकी भी, ये मेलपाका की भी लेवल दस है। ये लोग को टेम कर लिया ना बहुत मज़ा आ जाएगा भाई। चलो ठीक है, इनकी ऐसी की तैसी, मैं नहीं डरता किससे। आ इधर को आ, तेरी मेलपैका मारू, इधर को आ मेलपैका, आजा आजा आजा। अरे आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है भाई मेलपैका। अरे इजी है, थोड़ी सी मेहनत लगेगी, हो जाएगा। आ, आजा आजा, इजी है मुन्ना, तेरे को पकड़ना, तेरे को पकड़ना बड़ा ही इजी है। आजा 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 आजा, very nice, easy peasy easy peasy. थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, तीन तीर मारूंगा, नहीं एक भी मारा ना हो जाएगा काम। नहीं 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 नहीं, कैप्चर रेट थोड़ा सा कम हो गया है। अरे यार नहीं मारना था इसे, गलती से तीर लग गई, काम हो गया इसका। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। इसको ओपन करने के लिए चाबी जो भी था मिल गया, छोड़ो, मर गया तो क्या ही कर लूंगा अब मैं। स्किल आइलैंडर भाई साहब तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
You are new face don't tell. चल ठीक है, बाद में तेरे से बात करूंगा। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, समझ गया। चल भाग जा, चल भाग चल भाग। मेरे को चाहिए ये वाले पॉइंट्स एक्सपीरियंस वाले। पता नहीं यहाँ पर ये और क्या मिल गया, जो भी मिल गया, बट ओवरऑल एक्सपीरियंस जितना मिल सकता है। आ, ये चिलेट के पास जाना है ना अपने को, इसका रास्ता है कि सीधर पीछे से ही हो जाएगा, इधर से पहुंच जाऊंगा मैं उसके पास में। बट एक सेकंड, एरोस कितनी है? फिफ्टी फाइव एरोज है, चांसेस बड़े मतलब कम है, बट स्टिल चलो। पाल स्पीयर मिला है, जो वेस्ट हुआ वो यहाँ पर मिल गया। बाकी यहाँ और कुछ तो है नहीं। ऊपर साइड में एक फास्ट ट्रेवल का पॉइंट है, चल के वो अनलॉक कर लेते पहले। ये क्या चीज़ पड़ी हुई है? जो भी है सैंड ब्लास्ट कर लिया यार। इधर ना वो मैंने सुना हूँ कि वो जो ग्लिच से हम वो बॉस को टेम करते थे ना, वो अब है नहीं, तो पता नहीं अब अंदर वाले बॉस को हम कैसा टेम करेंगे। फ्री में मिल गया था ना वो, एक थोड़ा सा पावरफुल अपने पास में आ गया था यार, पाल बोलो या जो भी है। बाकी ऊपर साइड में क्या किया जाए, ऊपर साइड में जाए जाए सिंडिकेट के बंदे हैं ऊपर साइड में, वैसे फुल एक्शन चल रहा है वहाँ पर। सिंडिकेट के बंदों को हिरन उड़ा रही है, तोड़ देगा सिंडिकेट के बंदों को। चलो ठीक है, इतने ज़्यादा खतरनाक होते नहीं है ये, वैसे कर लेते ना फाइट इनसे। चल ख़त्म, निकल ले छोटे, नेटविंग को भी इजी लो। आ, बाकी अंदर एक वो ए गया, अरे नहीं, और मार इसकी ऐसी की तैसी, बच गया बेटे। ए ले खत्म, हट जा हट जाओ। ये किसको मारने के लिए आई है? जिसको भी मारने आई है मैं इसको वो कर रहा हूँ, मेरे को डिस्टर्ब ना कर दो भाई। नेटविंग भाई साहब, मेरा कुछ लेना देना है नहीं, ठीक है। स्पार्किट मेरे पास में आ गया क्या? ओ ये स्पार्किट को हमने वो कर लिया भाई, इजी पीजी। एक नया स्पार्किट मिला है। नेटविंग पता नहीं क्या कर रहा है, जो भी कर रहा है तू करता रहे, अपना बिजी रहे। वैसे अपने को जाना है वो चिलेट के पास में, बट वो है बहुत ज़्यादा दूर। बट स्टिल चलो देखते हैं अपन। इधर ऊपर साइड में बता तो रहा है वो, मेरे को क्या पहाड़ चढ़ना पड़ेगा? आगे से भी रास्ता मिल जाएगा वैसे, चलते फटाफट से चलो। सामने मेरे को किसी का अंडा दिख रहा है, ये देखो अंडा ही, हाँ अंडा ही है वो, किसी का तो अंडा है। बाकी मैं ना डायरेक्ट पहाड़ चढ़ गया हुआ भी, शायद से हम सही रास्ते पे जा रहे हैं। और मेरे को जहाँ तक याद है, एक बार मैंने ये जिसको अभी हम मारने के लिए जा रहे हैं ना, उसको मैंने टेम किया जहाँ तक मेरा ख्याल है। ठीक है चलो देखते हैं क्या उखाड़ते हैं हम। सामने ही होना चाहिए वो बॉस, कहाँ है? यहाँ पर तो आ ये रहा ना चिलेट। इसके लिए थोड़ी सी समस्या है भाई, ये है थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का कार्ड। ठीक है तो एक बार खुजाते देखते। जहाँ तक मेरा ख्याल है मैं इसका कुछ नहीं कर पाऊँगा। स्टील क्रॉस चेक, हेडशॉट, एक सेकंड, कर लूँगा मैं इसको, मार दूंगा, इजी पीजी है, इतना ज़्यादा टेंशन नहीं है इसको मारने का। बट मेरे पास में भी कोई है नहीं ना। अरे एक सेकंड, तू आ बाहर, बाहर का मार इसको, मार इसको, तू भी मार, मैं भी मारता हूँ इसके ऊपर। बस मेरे अभी फ़िलहाल में रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं और कुछ नहीं है। नहीं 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 नहीं, ईजी, इसको ईजी लो, इसको ईजी लो, बाद में देखा जाएगा। छोड़ दे, आजा स्पार्केट, आजा मेरे पास में। अरे बंदर तू क्यों मार रहा है मेरे को? सिंडिकेट वाले कहाँ से आ रहे हैं? कौन कौन क्या आ रहे हैं भाई? अभी इजी ले ले रहा हूँ मैं, मैं इसको नहीं, मैं जब ज़्यादा सामान लेके आऊँगा ना, जब टेम करूँगा, अभी कुछ सेंस नहीं बनता उसको टेम करके। अभी निकल लेंगे हम अपने घर, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। भूख लग रही भाई मेरे को। ले पूरी बेरीज खा, तू भी बेरीज खा। चलो बाय बाय, मैं वापस आऊँगा, तेरी बैंड बजाऊंगा, तू टेंशन मत ले, मैं आऊँगा तेरे को ना, तेरी तो ऐसी की तैसी, तू रुक जा बेटे। अब नेटविंग भाई साहब छोड़ो, I am sorry यार, मेरा स्टेमिना बढ़ जाए जल्दी से, मैं कल्टी मार के निकल जाऊँ यहाँ से।
Five minutes later.
चलो भाई फाइनली जैसे तैसे करके हम अपने घर आ चुके हैं। सारे के सारे पाल सो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें अपग्रेड कर ली। अभी अपने को तैयारी करनी है, बहुत सारे एरोज बनाने हैं और जाकर वो जो शिलेट है ना, चिलेट जो भी नाम है उसका, उसको जाकर भाई उसको तो कूटना है पकड़ के। बट साथ में ना मैं कुछ पाल्स भी लेकर जाऊंगा अपने। अभी मेरे पास में सिर्फ ये स्पार्क किट है जिसको अभी हमने केज से रेस्क्यू किया। बाकी फ़िलहाल तो आराम करते हैं और हम आज के एपिसोड को बस यहीं पर एंड करते हैं। एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे बड़े बड़े गेम प्लेस लाता रहता हूँ। अभी और भी नए नए गेम प्लेस चैनल पर आने वाले हैं, तो चैनल को Subscribe करके ज़रूर रखना। अपडेट्स के लिए Instagram पर फॉलो कर सकते हो। सारी चीज़ों का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार चेक ज़रूर करना। बाकी मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.